अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ nariyal ki barfi की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे या आपके घर में कोई अचानक से मेहमान आ जाए तो आप इस रेसिपी को घर पर ही बहुत कम सामान के साथ बनाकर तैयार कर सकती हैं। ऐसा होता है कि बर्फ़ी बना तो लेते हैं, लेकिन वो सही से जमती नहीं है, टूट जाती है। तो आज मैं वही सीक्रेट रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। हमने लिया है यहाँ पर 400 ग्राम गोला और उसको तोड़ लिया है और कद्दूकस से इसका छिलका उतार लिया है। फिर हम बारीक वाले कद्दूकस से इसको कद्दूकस कर लेंगे या फिर मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ जो बहुत ही आसान है। नारियल के छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे और मिक्सिंग जार में हम इसको पीस लेंगे। मैंने तो मिक्सिंग जार में ही पीस कर इसको बनाया था। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल मार्केट जैसा नारियल का बुरादा बनकर तैयार हो गया है। हम इसी से nariyal ki barfi बनाएंगे। तो सबसे पहले हम गैस को ऑन करेंगे। पैन में हम आधा लीटर दूध लेंगे और दूध रूम टेम्परेचर वाला होना चाहिए और फुल फैट वाला हम इसमें दूध को इस्तेमाल करेंगे, तभी हमारी बर्फ़ी एकदम टेस्टी मज़ेदार बनकर तैयार होगी। दूध को हम मीडियम टू लो फ्लेम पर गर्म करेंगे। जब दूध में एक बॉयल आ जाएगा तब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और साथ ही साथ इसके जो चारों तरफ मलाई जम जाती है इसको हम हटाते चले जाएंगे। और जब दूध हमारा पकते पकते आधी क्वांटिटी का रह जाएगा हम इसमें 200 ग्राम के करीब चीनी ऐड कर देंगे। देखा जाए तो दो कप जो हमारे चाय वाले होते हैं हम इसमें दो कप चीनी ऐड कर देंगे। और जब हम इसमें चीनी ऐड करते हैं तो इसमें देखिए झाग बन जाते हैं क्योंकि चीनी भी अपना पानी रिलीज़ करती है। तो इसको पकाते रहें लो फ्लेम पर और झाग से बिल्कुल ना डरें, इसको ऊपर नीचे करके ठंडा करते रहें। तीन चार मिनट में जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके जो हमने नारियल का बुरादा तैयार किया था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको हिलाते जाएंगे, एकदम से नहीं डालेंगे। और जब हम इसमें आधा डाल देंगे तब हम बाकी का बचा हुआ भी नारियल इसमें ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है और जो गोला चीनी दूध का मिक्सचर है इसको हम चलाते जाएंगे, पकाते जाएंगे। हाथ आप बिल्कुल भी ना रोकें, इसको कंटिन्यूअसली चलाते रहें, नहीं तो ये नीचे से लग जाएगी और जो बर्फ़ी का टेस्ट है बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो आप इसको लगातार चलाते रहें। इसको पकाने के लिए तकरीबन सात से आठ हमें मिनट लगेंगे। जो हमारी बर्फ़ी का मिक्सचर है इसने पैन को छोड़ दिया है, तो समझिए आपकी बर्फ़ी जमने के लिए तैयार है। तो अब हम एक थाली में थोड़ा-थोड़ा घी लगा लेंगे और इस मिक्सचर को थोड़ा-थोड़ा करके चारों तरफ फैला लेंगे। इसको हम हल्के-हल्के हाथों से दबा देंगे ताकि इसमें जो कोई एयर वगैरह बनी हो वो निकल जाए। और इसको अब हम फ्रिज में रख देंगे चार से पाँच घंटे के लिए। अगर आप फ्रीज़र में रखेंगे तो दो से तीन घंटे ही काफ़ी रहते हैं। ये देखिए चार से पाँच घंटे हो गए हैं, मैंने फ्रिज में रखी थी और हमारी बर्फ़ी कितनी अच्छी जमी है, अच्छे से स्मूथली कट भी रही है।
इसको आप किसी भी शेप में कट कर लीजिए। ये देखिए मैंने यहाँ पर बर्फ़ी की शेप में कट की है और दूसरी जगह जो मैंने जमाई थी उसको मैंने स्क्वायर शेप में कट किया है। लास्ट में कट करके हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए मैं कितनी स्मूथली इसको निकाल रही हूँ, आराम से ये निकल जाएगी। तो ये देखिए एक भी बर्फ़ी हमारी नहीं टूटी है। आपने अगर इनको मेहमानों को बनाकर खिला दिया तो मेहमान भी यकीन नहीं करेंगे कि ये आपने बनाई है। इन बर्फ़ियों को बनाने में मुझे 20 से 25 मिनट ही लगे हैं और ये देखिए कितनी मज़ेदार हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई हैं। और इन बर्फ़ियों को अच्छा मार्केट वाला लुक देने के लिए मैं इन पर चांदी का वर्क लगा दूंगी, जिससे ये लगेगा कि ये बर्फ़ी अभी बाज़ार से फ्रेश मंगवाई हैं। कहीं रेसिपी को देखते देखते आपके मुंह में पानी तो नहीं आ गया? अगर आ गया है तो जाइए kitchen में और इस रेसिपी को तैयार कीजिए। टाइम भी नहीं इसमें ज़्यादा लगता। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक रखिए अपना ख्याल। टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.